इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से संख्या को हिंदी में लिखा जाता है। यहाँ पर इतना बड़ा संख्या है, इसको मैं हिंदी में लिखकर बता रहा हूँ कि किस तरह से लिखा जाता है। तो यहाँ पर है सैकड़ा हजार लाख, चार लाख बावन हजार हजार छः सौ सत्रह। तो कितना आसानी से है हमने इतना बड़ संख्या को लिख दिया हिंदी में। तो यही इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कितना से भी बड़ा संख्या क्यों ना हो, उसको किस तरह से हिंदी में लिखा जाता है, यानी कि संख्या को किस तरह से अक्षरों में लिखा जाता है। यही इस वीडियो में हम समझेंगे, बिल्कुल जीरो लेवल से समझेंगे। आपको कुछ नहीं भी आता होगा तब भी आपको मालूम चल जाएगा कि किस तरह से संख्या को हिंदी में लिखा जाता है। तो आप प्लीज़ आप हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहे। वीडियो ख़त्म होने के बाद आप भी कितना से भी बड़े से बड़े संख्या को हिंदी में लिख देंगे, ये मेरा आपसे वादा है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसको समझना बहुत आसान है, सिर्फ आपको क्या करना है कि इस वीडियो को पूरी तरह से देखना है और पूरा देखना है अच्छे से, बिल्कुल भाग भगाए बिना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कुछ बेसिक जानकारी जान लेते हैं ताकि आपको सीखने में मदद मिले, क्योंकि इसके बिना हम नहीं सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इकाई दहाई को जान लेते हैं कि किस तरह से होता है। तो सबसे पहले जो होता है वो आता है इकाई। इकाई इकाई पर एक अंक रहता है, यह याद रखना। फिर आता है दहाई, दहाई पर दो अंक होता है, ठीक, एक और जीरो। फिर आता है सैकड़ा, इस पर तीन अंक होता है। फिर आता है हजार, इस पर होता है चार अंक, ये हो गया हजार। इसके बाद आता है दस हजार, इस पर हो गया पाँच अंक। ठीक, इस तरह से समझते चलेंगे और इसको याद कर लेना अच्छे से, क्योंकि इसी के सहारा हम कितना भी बड़े से बड़े संख्या को हिंदी में लिखेंगे। इसके बाद आता है लाख, ठीक, एक लाख पर पाँच गो जीरो रहता है।
और उसके बाद आता है दस लाख, दस लाख, ठीक, दस लाख लिख देते हैं। ठीक, यहाँ तक हमने लिख दिया। फिर इसके बाद आता है करोड़, करोड़ तो करोड़ पर कितना जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः सात जीरो, तो करोड़ पर सात जीरो होता है। फिर इसके बाद आता है दस करोड़, फिर इसके बाद आता है अरब, दस अरब। तो यहाँ तक आप लोगों को याद कर लेना है, ये सब बेसिक नॉलेज है, इसके बिना हम किसी भी संख्या को हिंदी में नहीं लिख सकते हैं, तो इसको याद करना भी बहुत आसान है। ये भी मैं अभी याद करवा देता हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, इकाई है, इकाई है तो एक अंक, दहाई है तो दो अंक रहता है दहाई में। सैकड़ा में याद कर लेना है सिंपल, सैकड़ा है तो तीन अंक रहता है और हज़ार में चार अंक रहता है। इस तरह से एक और चार को जीरो, दस हज़ार है, दस हज़ार है तो एक रहेगा और चार गो जीरो रहेगा, हज़ार में एक, एक रहेगा, तीन गो जीरो रहेगा, लाख है तो यहाँ पर एक रहेगा और इसमें पाँच गो जीरो रहेगा। तो इस तरह से आप लोगों को याद कर लेना है, लिखते लिखते याद हो जाएगा। खैर अभी याद नहीं भी होगा तो इतने संख्या लिखेंगे, एक्सपीरियंस हो जाएगा कि याद हो जाएगा ये सब। तो अब हम मेन जो टॉपिक है हमारा कि किसी भी संख्या को हिंदी में किस तरह से लिखते हैं, अब वहाँ पर हम चलते हैं और समझते हैं। इसको हम पहले मिटकार देते हैं, बिल्कुल जीरो लेवल से समझाएंगे ताकि सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हम छोटा संख्या लेकर देखते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर ले लिया एक संख्या, ये तो मालूम है डायरेक्ट है कि पाँच है, ठीक है। इकाई अंक पर ले लिया, इकाई अंक तक तो किसी को दिक्कत नहीं होती है, वो तो सब जानते हैं कि जो लिखा है वही लिखना है हिंदी में भी। लेकिन दहाई अंक ले लिए, दहाई अंक लेकर देखते हैं कोई, मान लीजिए कि हमने ले लिया पंद्रह या कोई भी यही क्या बीस ले लिया, ठीक। अब ये भी मालूम चल गया कि यह बीस है, बीस लिखा है, सिंपल है। तीन अंक लेते हैं हम, एक पाँच जीरो, ये भी मालूम चल गया कि यह कितना लिखा है, एक सौ पचास लिखा है। एक सौ पचास, ठीक। अब इसके आगे हम जब बढ़ेंगे तभी तो दिक्कत आता है। छोटा अंक तो किसी को भी मालूम होता है कि वह कितना लिखा है। अब हम इसको समझते हैं। यहाँ से समझना शुरू करेंगे कि यह 150 कैसे हुआ। देखिए, हमने बोला ना सौ जब आता है तो ये सैकड़ा में आता है, ठीक। और सैकड़ा में कितना अंक होता है? तीन अंक होता है। हज़ार में चार अंक, ठीक है। जब भी हज़ार रहेगा तो चार अंक आएगा, सैकड़ा रहेगा तो तीन अंक आएगा। लेकिन यहाँ पर अंक अब कुछ भी हो सकता है। यह ज़रूरी नहीं है कि एक अंक हो और बाकी सब जीरो हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अंक कुछ भी हो सकता है, लेकिन यह एक नियम है। इकाई रहेगा तो केवल एक ही अंक रहेगा, कुछ भी रहे, एक से लेकर नौ तक रहे लेकिन एक ही रहेगा। दहाई रहेगा तो दो अंक ही रहेगा, सैकड़ा रहेगा तो तीन अंक रहेगा, हज़ार रहेगा तो चार अंक रहेगा। इस तरह से अंक रहता है। तब हम समझते हैं इसको और लिख कर देखते हैं। अब यहाँ पर हमने लिखा पाँच चार दो लिखा। अब इसको देखते हैं कि किस तरह से लिखा जाता है। तो हम देखते हैं कि इकाई, दहाई, सैकड़ा, ये सैकड़ा पर आ जा रहा है। तो सैकड़ा पर आता है तो उसमें हम सौ लिख कर लिखते हैं संख्या को। तो देखते हैं यहाँ पर पाँच लिखा है ना, तो हम लिख देंगे सबसे पहले इसको लिखने पाँच लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ रहा है पाँच। अब लिखेंगे हम सौ, सैकड़ा में आया है तो। और उसके बाद यह जो संख्या है ना बयालीस, इसको चुपचाप लिख देंगे बयालीस, बयालीस, ठीक। फिर एक संख्या को लेकर हम देखते हैं छः तीन दो, ठीक। अब हम देखते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, ठीक। सैकड़ा पर आकर रुक रहा है तो चुपचाप क्या करेंगे, छः लिखेंगे, छः, और उसके बाद सौ लिखेंगे, सैकड़ा पर आता है तो सौ लिखेंगे, और उसके बाद जो अंक है यह बत्तीस लिख देंगे। एकदम आसान है, कितना भी बड़ा से बड़े संख्या को हिंदी में लिखना बिल्कुल आसान है, सिर्फ आपको थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। अब हम बड़ा संख्या को देखते हैं, अब हज़ार वाले संख्या को देखते हैं किस तरह से लिखा जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कोई भी ले लेते हैं, चार तीन दो एक, ठीक। हमने ये संख्या ले लिया। इसमें हम देखेंगे तो यह हज़ार तक आ गया है। देखिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, यहाँ हज़ार तक आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक नियम है और, तो हज़ार तक आया है ना यहाँ पर, तो हम इसको चार जो संख्या है यहाँ पर हज़ार आ रहा है, तो हम चुपचाप इसको क्या लिखना है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे चार और यही हज़ार पर आ रहा है तो हज़ार लिखेंगे, हज़ार। और बाकी आप तीन संख्याओं को किस तरह से लिखा जाता है अभी मैंने बताया ना, तो इसको लिख देना है उसी तरह तीन सौ तीन सौ इक्कीस। ठीक, कितना आसान है लिखना। फिर हम देखते हैं और एक बात, देखिए कितना भी यदि बड़ा से बड़ा संख्या हो तो आसानी से समझने के लिए और लिखने के लिए हम एक ट्रिक का उपयोग करेंगे। देखिए जैसे कि चार पाँच सात पाँच छः तीन दो, कितना भी बड़ा संख्या हो तो सबसे पहले इसको लिखने से पहले हम क्या करेंगे ना, अब यहाँ पर सबसे पहले तीन अंक के बाद एक पाई पार देंगे, ठीक है, और उसके बाद दो अंक के बाद। अब आगे नहीं है, यदि होता तो यहाँ पर भी पाई पारता, अब नहीं है तो छोड़ देंगे। इसको पाई पारना पहले सीख लीजिए क्योंकि यह बहुत काम आने वाला है। इसी के सहारे हम कितना से भी बड़ा संख्या को बिल्कुल आसानी से समझ जाएंगे और उसको लिख देंगे। जैसे में हमने लिखा चार सात आठ नौ छः पाँच तीन दो एक। अब आप भी हमारे साथ पाई पारते चलिए और समझिए। सबसे पहले हम तीन अंक के बाद पाई पारेंगे, ठीक है, उसके बाद दो अंक के बाद, दो अंक के बाद छोड़ देंगे इधर, अब नहीं है तो यदि होता तो फिर पारते। फिर देखते हैं और कोई संख्या लेकर सात चार तीन दो एक छः तीन नौ पाँच चार दो सात आठ, कितना से भी बड़ा संख्या ले ली। तो इसको क्या करना है हमें, तीन अंक के बाद पहला पाई और उसके बाद दो दो अंक के बाद पाई पारना है। तो सबसे पहले हम तीन अंक के बाद चिन्ह पाई पारेंगे, उसके बाद दो दो अंक के बाद पाई पारेंगे, ठीक। अब इधर संख्या नहीं है, इधर छोड़ देंगे। अब देखिए यही हमारा पाई पारने का नियम कितना अब मदद करेगा हमें लिखने में संख्या को। देखिए हमने यहाँ पर संख्या लिया, देखिए जैसे में हमने लिया पाँच चार सात तीन, ठीक। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले मैंने बताया कि तीन अंक के बाद पाई पारना है, उसके बाद दो दो अंक के बाद। तो सबसे पहले हम तीन अंक के बाद एक पाई पार देंगे, ठीक। तो अब देखिए हमें क्या करना है, अब इकाई दहाई सैकड़ा हजार गिनने की ज़रूरत नहीं है, अब डायरेक्ट गिनेंगे। यहाँ पर यहाँ से है सैकड़ा, अब गिनेंगे हम सैकड़ा हजार लाख, इस तरह से हम गिनते चलेंगे, करोड़। सिर्फ चार ही चीज़ में आपको सभी लिख देना है, सिर्फ गिनना है क्या, सैकड़ा, हजार, लाख, करोड़, अरब, इस तरह से गिनना है सिर्फ, और इतना में ही आपका सारा काम हो जाएगा। उतना कुछ याद करने की अब ज़रूरत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट गिने सैकड़ा, सैकड़ा के बाद क्या आता है, हजार आता है। तो ये हो गया हजार। तो हम लिखेंगे पाँच हजार, ठीक। और इसको तो आप जानते हैं कितना है, चार सौ तिहत्तर है। पाँच हजार चार सौ तिहत्तर, ठीक। कितना आसान है लिखना संख्या को। फिर हम देखते हैं अगला उदाहरण लेकर, तीन छः दो पाँच चार। इस बार हमने संख्या थोड़ा सा बढ़ा लिए। तो सबसे पहले क्या करना है, तीन अंक के बाद पाई पारना है, उसके बाद दो दो अंक के बाद, तो दो अंक तक है ही, तो इसको इसी तरह से छोड़ देते हैं। अब देखिए मैंने क्या किया, अब डायरेक्ट गिनना है सैकड़ा, उसके बाद हजार। तो हमने गिना यहाँ तक आ गया सैकड़ा, सभी को पाई के अंदर इधर जितना है सैकड़ा, इधर हजार। तब हम लिखेंगे छत्तीस, यह छत्तीस है तो छत्तीस हजार कितना है, दो सौ चौवन, दो सौ चौवन, ठीक। कितना आसानी से समझ में आ रहा है ना, इसी तरह से समझते चलते हैं। फिर अब लिखेंगे इसको सात आठ चार दो तीन पाँच, ठीक। अब इसको हम देखते हैं कि किस तरह से लिखा जाता है। तो सबसे पहले आंख बंद कर कर क्या करना है, तीन अंक के बाद पाई पारना है, उसके बाद दो दो अंक के बाद पाई पारना है, ठीक है। यहाँ तक तो समझ में आ गया। अब हम हमें क्या गिनना है, गिनना है हमें सैकड़ा हजार लाख, सैकड़ा हजार लाख पर आकर रुक जा रहा है हमारा सुई। तो यहाँ पर जो है सात, सात लाख हो गया। और यहाँ तक तो आपको पता है, हम मैंने अभी सैकड़ा हजार बोला यह है खांदा, तो इसमें जितना है चुपचाप उतना हजार लिख देना है। चौरासी है, चौरासी हजार, और यह है दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस। तो इस तरह से हम कितना से भी बड़ा संख्या को हिंदी में लिख सकते हैं।
तो मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और आप भी कितना भी बड़ा संख्या को हिंदी में लिख देंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो इस वीडियो से आपको कुछ भी सीख मिला हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और हाँ, इस वीडियो के बारे में आप कमेंट ज़रूर करना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा।